Antibiotics. हमारा शरीर कई कारणों से संक्रमित होता है, जिनमें से एक प्रकार का संक्रमण है जीवाणु संक्रमण या bacterial infection. Bacteria के संक्रमण के खिलाफ काम करने वाली दवाओं को antibiotics अर्थात प्रतिजैविक कहा जाता है।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप भी साइंस की समझ रखते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
हमें वास्तव में antibiotics कब लेनी चाहिए? भारत में antibiotics दवाओं के अंधाधुंध इस्तेमाल से हम सभी वाकिफ हैं। इसके लिए दोष पूरी तरह से डॉक्टरों का नहीं है जो उन्हें अंधाधुंध लिखते हैं, बल्कि उन लोगों का भी है जो सर्दी जैसी बुनियादी चीज़ से तत्काल राहत पाने के लिए किसी पुराने नुस्खे या किसी दोस्त का सहारा लेते हैं। इस प्रकार यह आश्चर्य की बात नहीं है कि भारत antibiotic दवाओं का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता है। WHO antibiotic दवाओं के इस प्रतिरोध को इसके अधिक उपयोग और दुरुपयोग के बाद दुनिया भर में प्रति वर्ष एक दशमलव दो सात मिलियन मौतों का कारण बताता है। जब antibiotics दवाओं की बात आती है तो सामान्य नियम क्या है जानते हैं? हमारा शरीर कई कारणों से संक्रमित होता है। bacteria के संक्रमण के खिलाफ काम करने वाली दवाओं को antibiotics कहा जाता है। ये दवाएं bacteria की गतिविधि को समाप्त कर देती हैं। जब antibiotic दवाओं के उपयोग की बात आती है तो सामान्य नियम उचित निदान के बिना उन्हें नहीं लेना है। इसे डॉक्टर की देखरेख में ही लेना चाहिए। हमें वास्तव में antibiotics कब लेनी चाहिए? Antibiotics का इस्तेमाल संक्रमण के कारण और इसके लिए जिम्मेदार bacteria पर निर्भर करता है। उदाहरण के लिए, अगर किसी व्यक्ति की त्वचा में फोड़ा हो गया है तो संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए उसे तुरंत antibiotics दी जानी चाहिए। मस्तिष्क के संक्रमण या मूत्रपथ के संक्रमण के मामले में भी ऐसा ही होता है, जहां हमें तुरंत antibiotic का प्रबंध करना पड़ता है। वर्तमान में हम बहुत सारी खांसी और जुकाम देख रहे हैं और यह अंतर करना बहुत मुश्किल है कि यह एक वायरल संक्रमण है या एक जीवाणु संक्रमण। उदाहरण के लिए, यदि किसी व्यक्ति को बुखार, खांसी और जुकाम है और नाक बह रही है और शरीर में दर्द हो रहा है तो यह वायरल संक्रमण का संकेत देता है। वायरल संक्रमण में रोग पहले दो दिनों के दौरान चरम पर होता है और फिर कम होने लगता है। हर बार जरूरी नहीं कि antibiotics लेने की जरूरत हो। अब यहाँ एक महत्वपूर्ण बात है जिसे फ्लू और कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए जानना आवश्यक है। श्वसन पथ संबंधी सभी रोगों में बुखार एक सामान्य लक्षण है। हालांकि बुखार का मतलब यह नहीं है कि आपको antibiotics लेने की जरूरत है। ऊपरी श्वसन पथ के संक्रमण के मामले में हमें antibiotic दवाओं की आवश्यकता होती है यदि बुखार तीसरे दिन भी बढ़ रहा हो, थूक के साथ एक उत्पादक खांसी हो और गले में गंभीर दर्द हो। इसलिए हमें यह समझने की जरूरत है कि ऊपरी श्वसन पथ के संक्रमण या तो bacteria या वायरस के कारण हो सकते हैं। पैथोलॉजिकल टेस्ट इसकी सही पुष्टि कर सकते हैं। दवाएं लेने से पहले डॉक्टर की परामर्श लेनी जरूरी। सही खुराक के महत्व के बारे में बात करते हुए डॉक्टर कहते हैं, antibiotics जादू की गोलियां हैं। अगर हमें उनकी जरूरत है तो हमें उन्हें सही खुराक में लेना चाहिए।
लोगों को बिना सोचे समझे इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इससे बुखार हो सकता है, जिसमें लिवर डिसफंक्शन भी शामिल है, चकत्ते, वाणी का धीमा होना और न्यूरोटॉक्सिसिटी का कारण बन सकता है। इससे दस्त भी हो सकते हैं, इसलिए दवाएं लेने से पहले डॉक्टर की परामर्श लेनी जरूरी है। वर्तमान में बहुत से लोगों को ऊपरी श्वसन पथ का संक्रमण हो रहा है, जो बहती नाक, शरीर में गंभीर दर्द के साथ है, गले में खराश और सूखी खांसी, ये एक वायरल संक्रमण की ओर संकेत करते हैं। जाने विशेषज्ञ के अनुसार, जब आप antibiotic ले रहे हों तो भोजन के बारे में सावधान रहना चाहिए। मसालेदार भोजन से बचें क्योंकि इससे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याएं हो सकती हैं। उदाहरण के लिए, फ्लोरोक्विनोलोन को दूध और दूध उत्पादों के साथ नहीं लेना चाहिए। अजिथ्रोमाइसिन खाली पेट लेना चाहिए क्योंकि यह दवा के बेहतर अवशोषण में मदद करता है। कुछ antibiotics जैसे पेनिसिलिन, एमोक्सिसिलिन को भोजन के बाद लेना होता है। Antibiotics देते समय हमें अन्य दवाओं का भी ध्यान रखना चाहिए। उदाहरण के लिए, लाइनज़ोलिड उन लोगों को नहीं दिया जाना चाहिए जो एंटीडिप्रेसेंट ले रहे हैं क्योंकि ये दवाएं परस्पर क्रिया कर सकती है, जिसको रिएक्शन भी कह सकते हैं। काउंटर पर मिलने वाली दवाओं को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। कई बीमारियां जिनके लिए antibiotic दवाओं का आंख बंद करके उपयोग किया जाता है, वास्तव में उनकी आवश्यकता नहीं होती है। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पचे को फॉलो कर ले। धन्यवाद।